राधे राधे दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारे शास्त्रों में होलिका दहन का विशेष महत्व बताया गया है। होलिका दहन वह समय होता है जब मनुष्य छोटे से उपाय कर अपने जीवन की बड़ी से बड़ी परेशानी को मिनटों में दूर कर सकता है। होलिका दहन का दिन उपाय करने के लिए बहुत ही खास माना जाता है। इस मौके पर लोग कई तरह के पूजा और अनुष्ठान करते हैं। ऐसी मान्यता है कि ईश्वर का स्मरण करके होली की अग्नि में अपनी परेशानियों को झोंकने से वे दूर हो जाती हैं। दोस्तों, होलिका दहन की अग्नि में कई वस्तुएं अर्पित की जाती हैं, जैसे कि अक्षत, सप्तनाज, नारियल इत्यादि। लेकिन दोस्तों, अगर यही वस्तुएं अपनी राशि के अनुसार होलिका दहन की अग्नि में शुभ मुहूर्त के दौरान अर्पित की जाएं, तो आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी और आपके जीवन में यश और मान सम्मान बढ़ेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार राशि का विशेष महत्व होता है। राशि हर व्यक्ति के जीवन पर गहरा प्रभाव डालती है। हर राशि के अपने ग्रह स्वामी होते हैं। व्यक्ति के जन्म से ही उसकी राशि निर्धारित हो जाती है। राशि के अनुसार होलिका की अग्नि में अगर कुछ खास चीजें चढ़ा दी जाएं, तो इससे जीवन के हर क्षेत्र में सफलता तो मिलती ही है, साथ ही बड़ी से बड़ी परेशानी भी दूर हो जाती है। आइए दोस्तों, जानते हैं अपनी राशि के अनुसार क्या वस्तु अर्पित करें। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि। आप एक साबुत नारियल घर के मंदिर में लाकर रखें। साबुत नारियल लेना है, लेकिन ध्यान रखें नारियल सूखा होना चाहिए, पानी वाला नारियल ना लें और जटा वाला नारियल लें। नारियल रखने के बाद आप अपनी समस्या बोलते हुए उस नारियल पर कलावा बांधें। इसके बाद उस नारियल पर चंदन से तिलक करें। फिर उस नारियल को होलिका दहन की अग्नि में डाल दें। ऐसा करने से आपकी सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। वृषभ राशि, आप गुलाबी रंग के कपड़े में पांच साबुत सुपारियां और ग्यारह कौड़ियां बांधकर एक पोटली बनाएं। फिर इस पोटली पर अष्टगंध से तिलक करें। अष्टगंध ना हो तो आप कुमकुम या चंदन से भी तिलक कर सकते हैं। फिर इस पोटली को आप अपने सिर पर सात बार बारें। आपको क्लॉकवाइज इसे सिर पर सात बार घुमाना है। इसके बाद आप इस पोटली को होलिका दहन की अग्नि में डाल दें। ऐसा करने से कार्यों में आ रही रुकावट दूर होती है। खासकर जॉब और व्यापार में जो दिक्कतें चल रही होंगी वह खत्म होंगी और धन का लाभ होगा। मिथुन राशि, आप होलिका दहन के दिन भगवान गणेश जी के सामने घी का दीपक जलाएं और गजानन के सम्मुख इक्कीस मखाने रखें और फिर भगवान श्री गणेश का पूजन करें। भगवान श्री गणेश के ओम गण गणपतये नमः मंत्र का जाप करें।
पूजन के पश्चात आप इन मखानों को अपनी समस्या बोलते हुए होलिका की अग्नि में डाल दें। अग्नि में ना डाल सके तो आप दिन में भी होलिका के स्थान पर होलिका में इसको डाल सकते हैं। ऐसा करने से भगवान श्री गणेश की कृपा से कष्टों से छुटकारा मिलता है और जीवन में चली आ रही समस्याएं दूर होती हैं। कर्क राशि, होलिका दहन के दिन गेहूं और चावल के आटे को मिलाकर एक चौमुखा दीपक बनाएं। आटे में नमक इत्यादि कुछ और ना मिलाएं। आपको पानी से मल के आटा मलकर दीपक बनाना है। फिर आप इस दीपक में एक रुई की बाती लगाएं और तिल का तेल डालें। अब इस दीपक को आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर जलाएं। यह दीपक आपको होलिका दहन की शाम को जब अंधेरा होने लगे, रात्रि होना शुरू हो जाए, तब आपको अपने घर के मुख्य दरवाजे पर जलाना है। और इसके बाद आपको 27 जौ के दाने लेने हैं और इन दानों को आपको एक एक कर होलिका दहन में डाल देना है। ऐसा करने से आपके कार्यों में आ रही रुकावट दूर होंगी, मनचाहा वरदान मिलेगा और रुके हुए कार्य भी पूरे होने लग जाएंगे। सिंह राशि, आप एक साबुत पान का पत्ता लें। अब इस पत्ते के ऊपर आप एक बताशा रखें और पत्ते के ऊपर ही घी में डुबोकर 5 लौंग रखें। ध्यान रखें, लौंग साबुत होनी चाहिए। अब इस पान के पत्ते को आप अपने घर के मंदिर में रख दें। भगवान जी के सामने एक दिया जलाएं और भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करें। आप भगवान विष्णु जी के द्वादश मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें। इस तरह पूजन करने के बाद आप भगवान लक्ष्मी नारायण को प्रणाम करें और आपके जीवन में जो भी समस्या चली आ रही है उन समस्या को दूर करने की प्रार्थना करें। कार्यों में आ रही रुकावट दूर करने की प्रार्थना करें। आपकी जो मनोकामना है वह आप भगवान जी के सामने कहें। इस तरह प्रार्थना करने के बाद आप इस पान के पत्ते को अपने सिर पर 7 बार उसारें, यानी कि 7 बार क्लॉकवाइज आप घुमाएं और फिर इस पान के पत्ते को आप होलिका दहन की अग्नि में डाल दें। ऐसा करने से कष्टों से छुटकारा मिलता है और बिगड़े काम भी भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से बनने लग जाते हैं। कन्या राशि, आप 22 साबुत फूल वाले लौंग लें और 11 कपूर के टुकड़े लें। इन पर अपने परिवार के सभी सदस्यों के हाथ लगवाएं और मंदिर में रख दें। फिर होलिका दहन के समय इन चीजों को आप होलिका दहन के अग्नि में डाल दें। ऐसा करने से परिवार के सभी सदस्यों की बुरी नजर से रक्षा होती है। परिवार में चल रही अशांति का माहौल भी दूर होता है। परिवार में खुशियां आती हैं, साथ ही आपकी तरक्की के रास्ते भी खुल जाएंगे। तुला राशि, आप एक पीपल का पत्ता लें और उसके ऊपर एक साबुत सुपारी रखें। फिर इसी पत्ते के ऊपर आप 11 मिश्री के दाने रखें और 21 अखंडित अक्षत रखें, यानी कि आपको कच्चे चावल के जो दाने हैं वह 21 दाने लेने हैं, लेकिन चावल का जो दाना है वह साबुत होना चाहिए।
अब आप इस पत्ते को अपने सिर पर से सात बार घुमाकर होलिका दहन की अग्नि में डाल दें। ऐसा करने से आपके जीवन में चल रही परेशानियाँ दूर होंगी, धन की हानि होना बंद हो जाएगी और धन का लाभ होगा। इसके साथ ही आपको अपने घर के मुख्य दरवाजे पर कुमकुम से ओम का चिन्ह भी बनाना है। दोस्तों, अगर परिवार में लड़ाई झगड़ा होता है तो आप यह सामान अपने परिवार के सभी सदस्यों के ऊपर से उतारकर होलिका दहन में डालें। ऐसा करने से परिवार में सुख शांति बनी रहती है। वृश्चिक राशि, आप सुबह अपने घर के मंदिर में एक साबुत पान का पत्ता रखें, उसके ऊपर एक साबुत सुपारी और एक सूखा जटा वाला नारियल रखें। अब अपने मंदिर में एक दीपक जलाएँ और हनुमान चालीसा का पाठ करें और बजरंग बली से अपने सभी कष्टों को दूर करने की प्रार्थना करें। इस तरह पूजन करने के पश्चात आप इन्हें अपने सिर पर से सात बार उतारें और फिर होलिका दहन की अग्नि में डाल दें। ऐसा करने से व्यापार और बिजनेस में चल रही परेशानियाँ दूर होती हैं, तरक्की में आ रही बाधाएँ दूर होती हैं, धन संबंधी समस्या दूर होकर धन का लाभ होता है और धन धान्य में बढ़ोतरी होती है। धनु राशि, आप एक लाल रंग का कपड़ा लें, इस पर सात तरह के अनाज रखें। आपको सात तरह के अनाज इतने रखने हैं कि वह सवा मुट्ठी हो जाए। सात तरह के अनाज जैसे कि गेहूँ, जौ, चावल, अलग अलग प्रकार की दाल जैसे कि अरहर की दाल, मसूर की दाल या फिर चना, ये इस तरह ये सभी अनाज होते हैं। आप इस तरह के सात तरह के अनाज लें और लाल रंग के कपड़े में बांधकर एक पोटली तैयार कर लें। अब आप इस पोटली को अपने सिर पर से सात बार उतारें और फिर अपने पूरे घर में आप इस पोटली को घुमाएँ। फिर इसे होलिका दहन की अग्नि में डाल दें। ऐसा करने से ग्रह दोष दूर होते हैं, ग्रहों के दुष्प्रभाव दूर होते हैं, ग्रहों के अशुभ प्रभाव शुभ में परिवर्तित हो जाते हैं, जिससे जीवन में चली आ रही परेशानियाँ दूर होती हैं और सफलता मिलने लगती है। मकर राशि, आप एक साबुत पीपल का पत्ता लें, इसको एक प्लेट में रखें, इसके ऊपर सवा मुट्ठी काले तिल रखें और दो साबुत फूल वाली लौंग रख दें। अब इन सामान को आप अपने घर के पश्चिम कोने में रखें। ध्यान रखें, साफ स्थान पर रखना है। घर का पश्चिम कोना साफ ना हो तो आप अपने बेडरूम के भी पश्चिम कोने में इसको रख सकते हैं। पश्चिम कोना यानी कि वेस्ट कॉर्नर में आपको इसको रखना है और होलिका दहन से पूर्व आपको यह अपने सिर पर से सात बार घुमाने हैं, यानी कि क्लॉकवाइज सिर पर सात बार घुमाएँ और फिर इसे होलिका दहन की अग्नि में डाल दें। ऐसा करने से आपके कार्यों में आ रही रुकावट दूर होंगी, शनिदेव से संबंधित दोषों से राहत मिलेगी, जीवन में चली आ रही परेशानियाँ दूर होकर कार्यों में सफलता मिलने लगेगी और बिगड़े कार्य भी बनने लग जाएँगे। कुंभ राशि, आप एक साबुत जटा वाला सूखा नारियल लें और अपनी उम्र के बराबर गिनकर आप गोमती चक्र लें।
अगर आप पंद्रह साल के हैं तो पंद्रह गोमती चक्र लें, बीस साल के हैं तो बीस गोमती चक्र लें। अब गोमती चक्र और नारियल को आप अपने घर के मंदिर में रख दें। मंदिर में एक दीपक जलाएं और भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। और होलिका दहन के समय आप अपनी समस्या बोलते हुए यह नारियल और गोमती चक्र होलिका दहन की अग्नि में डाल दें। ऐसा करने से प्रॉपर्टी और करियर से जुड़ी परेशानियां दूर होती हैं और घर में सुख समृद्धि आती है। धन संबंधी समस्याएं दूर होती हैं, धन धान्य में वृद्धि होती है। मीन राशि, आप एक लाल रंग का साफ कपड़ा लें, इसमें सवा मुट्ठी हवन सामग्री रखें, एक साबुत हल्दी की गांठ रखें, दो साबुत सुपारी रखें, दो कपूर के टुकड़े और दो साबुत लौंग रखें और एक पोटली तैयार कर लें। अब आप इस पोटली को अपने सिर पर सात बार क्लॉकवाइज घुमाएं, यानी कि सात बार उसारें। अब इस पोटली को आप होलिका दहन की अग्नि में डाल दें। ऐसा करने से मन की अशांति और अज्ञात भय दूर होगा। आप पर किसी की बुरी नजर होगी वह भी हट जाएगी। नकारात्मक ऊर्जा से छुटकारा मिलेगा और जीवन में खुशियां आएंगी। दोस्तों, होलिका दहन के दिन अपनी राशि के अनुसार इन उपायों को कर इनसे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। Please like, share and subscribe. Thanks for watching. Radhe.